नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 21 अगस्त 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, ऋतु वर्षा का है, महीना श्रावण का है, कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र मृग है, योग हर्षण है, दिन का जो कर्ण है वो वनी है और जो रात का कर्ण है वह विष्टि है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर बयालीस मिनट से लेकर पाँच बजकर अठारह मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर छः मिनट से लेकर बारह बजकर चौपन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा शाम पाँच बजकर अठारह मिनट से लेकर छः बजकर पचपन मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर तीस मिनट से लेकर दो बजकर छः मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा वृषभ राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा शनि के साथ नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा मिथुन राशि में भ्रमण करेगा और यह चंद्रमा रवि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार बुध और नेपच्यून के साथ केंद्र योग भी करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन बुध और नेपच्यून का प्रतियोग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध और व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ केंद्र योग करने जा रहा है और आपके पंचम भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग भी करने जा रहा है। तो दिन आपका बहुत ही अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। खास करके आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी इनकम आज के दिन आपको मिल सकती है। आज के दिन अगर आप कोई बिजनेस वगैरह करते हो तो उसके बारे में भी कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। शाम के बाद का जो समय है उसमें आप थोड़ा एक्टिव नजर आओगे। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है या फिर आपका जो वक्त है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है, उनके साथ बातचीत वगैरह हो सकती है।
यहाँ पर एक दो बातें हैं, उसमें थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके षष्ठ भाव में स्थित बुध के साथ आपके व्यय भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो स्वास्थ्य के बारे में किसी भी प्रकार के यदि व्याधियों से आप पीड़ित है तो उसके लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं, या फिर जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो गुप्त शत्रु होते हैं, जो कि आपके सामने तो काफ़ी अच्छी बातें करते हैं लेकिन पीठ पीछे बुराइयां करते हैं, उन लोगों से थोड़ा बचना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। आज के दिन कुछ महत्वपूर्ण निर्णय आपको आप अपने फ्यूचर के बारे में ले सकते हो या फिर कोई शेड्यूल आप बना सकते हो, कुछ नए आइडियाज़ वगैरह आपके मन में आ सकते हैं। थोड़ा बिजी डे आपका हो सकता है लेकिन काम आपके पूरे होते हुए नजर आएंगे। शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। पंचम भाव में स्थित बुध के साथ और आपके लाभ भाव में स्थित गुरु के साथ, आपके लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है उसमें आपके थोड़े बहुत खर्चे हो सकते हैं, लेकिन उससे कुछ ज़्यादा असर नहीं पड़ने वाला। महत्वपूर्ण बात यही होगी कि आज का जो दिन है कुछ महत्वपूर्ण बातें आप अपने फ्यूचर के बारे में डिसीजन के रूप में ले सकते हो। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में स्थित बुध के साथ आपके लाभ भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, उसमें आप फंस सकते हो, आपके जो निर्णय हैं वो फंस सकते हैं। तो ध्यान रखिए। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है, जिसकी वजह से रिलेशनशिप में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस होने की संभावना है। आने वाले दो से तीन दिनों में महत्वपूर्ण ऐसे किसी भी प्रकार की इन्वेस्टमेंट नहीं करना। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आप ही के राशि में भ्रमण करेगा और तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। चतुर्थ भाव में स्थित और दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, शाम तक का जो समय है वो थोड़ा सा आपके लिए आप बिजी रहोगे, महत्वपूर्ण जो काम है वो करते हुए नजर आओगे, लेकिन आपके काम तो पूरे हो जाएंगे, प्रत्यक्ष लाभ आज के दिन आपको मिलना थोड़ा सा कठिन हो जाएगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। शाम के बाद का जो समय है वो थोड़ा सा असमंजस में जा सकता है।
आपके मन में कई दफ़ा कई प्रकार के विचार जो शुरुआत होते हैं, चालू रहते हैं, जिसकी वजह से आप स्थिर नहीं हो पाते, फोकस नहीं हो पाते, तो उसी प्रकार के कुछ अनुभव आपको शाम के बाद आ सकते हैं। तो कई प्रकार के विचार या फिर स्ट्रेस मन में आ जाने की वजह से इस प्रकार की जो प्रॉब्लम है वो हो सकती है। लेकिन एक बात है कि शाम के बाद का जो समय है उसमें आप थोड़ा एक्टिव नज़र आओगे, तो वो जो काम है वो भी आपके पूरे होते हुए नजर आएँगे, लेकिन स्ट्रेस थोड़ा सा बना रहेगा। आपके चतुर्थ भाव में स्थित बुध के साथ आपके दशम भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। तो घर के जो लोग हैं उनमें आपसे आपसे उम्र में जो छोटे व्यक्ति होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में आपको थोड़ा ध्यान देना होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में इस चीज़ पर थोड़ा सा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके व्यय भाव में भ्रमण करेगा और आपके द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग करेगा, आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ और आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है आपका थोड़ा बहुत ट्रैवलिंग वगैरह हो सकता है, लेकिन स्ट्रेस आपको आ सकता है और इसकी वजह होगी, इसके पहले अगर आपने कोई गलत डिसीजन लिए हैं तो उसके संदर्भ में स्ट्रेस आपको शाम के बाद का जो समय है उसमें आने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके भाग्य भाव का जो नेपच्यून है वह भी प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, डॉक्यूमेंटेशन वाली बातें या फिर प्रॉमिसेस, कमिटमेंट, ऐसे किसी भी महत्वपूर्ण विषय पर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। आज पूरे दिन आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उसे में आप बिजी रहोगे। कार्य क्षेत्र के बारे में कुछ अच्छी बातें आपको आज के दिन महसूस हो सकती है। जो भी आपके सहकर्मी हैं उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। उसी प्रकार अगर आप जॉबलेस हो तो जॉब वगैरह मिलने की संभावना भी काफ़ी अच्छी बन रही है। आपके काम की एप्रिसिएशन भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। करीबन शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ और आपके अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है उसमें आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है। आपके जो स्पेंडिंग रहेंगे, आपके जो खर्चे रहेंगे उसके ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक होगा।
उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में स्थित बुध के साथ आपके अष्टम भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में पैसे के मामलात में किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय या फिर छोटे भी बिल्कुल भी नहीं लेना जिसमें कि रिस्क इन्वॉल्व है। अगर आप निर्णय लेते हो तो वो आपके जो निर्णय है वो पूरी तरह से चूकने की संभावना बहुत ही ज़्यादा बन रही है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए। आज आप जिनके भी रिलेशनशिप में हैं उनके साथ मुलाकात हो सकती है, उनके साथ आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो लॉन्ग रन इन्वेस्टमेंट अगर आपने की है तो उसके रिटर्न्स आज के दिन कुछ अच्छे मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। उसी प्रकार आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ और आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है उसमें आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ बातें आपके सामने आ सकती है, लेकिन कुल मिला के दिन आपके लिए बहुत ही अच्छा और शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित बुध के साथ आपके सप्तम भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, निर्णय कोई भी किसी भी क्षेत्र से रिलेट करने वाले हैं वो बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो अंदाज है वो पूरी तरह से चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का, तुला राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के चतुर्थ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, दिन है उसमें आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। कुछ अच्छे लाभ वगैरह आपको मिल सकते हैं। स्वास्थ्य के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के लाभ भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। व्यय भाव में स्थित बुध के साथ और षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है वो थोड़ा सा आपकी जो मानसिकता है वो पॉजिटिव दिखाई देगी, लेकिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय शाम के बाद का जो समय है उसमें बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके व्यय भाव में स्थित बुध के साथ आपके षष्ठ भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेने। खास करके डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर कोई भी काम है तो उसके संदर्भ में कोई भी जो निर्णय है वो बिल्कुल भी नहीं लेना। ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ और आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है थोड़ा सा आपको अपने सेहत के बारे में ध्यान देना होगा, खास करके स्ट्रेस लेवल थोड़ा बढ़ सकता है। आपके लाभ भाव में स्थित बुध के साथ आपके पंचम भाव का जो नेपच्यून है वो प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आप पैसे के मामलात में यदि वो इन्वेस्टमेंट है, खर्चे हैं, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना। उसी प्रकार स्वास्थ्य के बारे में भी आपको ध्यान देना आने वाले दो से तीन दिनों में बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। शाम छह बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ और आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा महत्वपूर्ण है, खास करके आज के दिन आपको कुछ आप, आपके द्वारा कुछ लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट वगैरह हो सकती है। लेकिन शाम के बाद का जो समय है उसमें अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ डिफरेंस ऑफ ओपिनियन या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से छोटे मोटे प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। वो आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित बुध के साथ आपके चतुर्थ भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग जो कि उम्र से आप में छोटे हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और यह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। बस उसी के ऊपर आपको थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। काफ़ी अच्छा दिन है आपके लिए, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से बीत सकता है। अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट की है तो उसके संदर्भ में भी कुछ अच्छे रिटर्न्स आज के दिन आपको मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और आपके तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ और भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। आपके भाग्य भाव में स्थित बुध के साथ आपके तृतीय भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आप किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय किसी भी क्षेत्र से रिलेट करने वाले हैं तो वो बिल्कुल भी नहीं लेना और स्वास्थ्य के बारे में भी छोटी-मोटी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। शाम छः बजकर नौ मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ और आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ केंद्र योग करने जा रहा है। सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो दोपहर के बाद का, शाम के बाद का जो समय है उसमें अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, लेकिन आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित बुध के साथ आपके द्वितीय भाव का जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको स्वास्थ्य के बारे में थोड़ी सी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। अब ये जो समस्याएँ हैं वो मानसिक समस्या होने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है, तो उसी के ऊपर आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा बिजी डे साबित हो सकता है। जो भी महत्वपूर्ण काम है वो आप हाथ में ले सकते हो। जो भी रुके हुए काम है, पेंडिंग काम है, जिससे कुछ रिजल्ट नहीं आ रहे हैं, उस प्रकार के जो काम है वो ज़रूर आप हाथ में लीजिए और वो काफ़ी सहजतापूर्वक पूरे होते हुए नजर आएंगे।
शाम के बाद का जो समय है उसमें यह चंद्रमा आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा और आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ और आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ केंद्र करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो शाम के बाद का जो समय है उसमें थोड़ा आप घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे, लेकिन वो आराम आपको नहीं मिलेगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, आपके सप्तम भाव में स्थित बुध के साथ आप ही के राशि में स्थित जो नेपच्यून है वह प्रतियोग करने जा रहा है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर बातें जो है वो शुरू हो सकती है और वह काफ़ी बढ़ सकती है। आप दोनों में मिसअंडरस्टैंडिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ सकती है, जिसके वजह से आपकी रिलेशनशिप में भी दरार आ सकती है। तो काफ़ी ज़्यादा चौकन्ना रहना आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 21 अगस्त 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।